बच्चों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel पे। आज हम लोग कक्षा आठवीं aitgrade abhyas pustika में अध्याय तीन चतुर्भुजों को समझना, इस अध्याय के बारे में कंप्लीट समझने वाले हैं और समझते हुए पूरा कंप्लीट उसका हल भी देखने वाले हैं। उसके पहले प्रिय बच्चों, अगर आप चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर भी अवश्य कीजिएगा, क्योंकि जो भी वीडियो आपको चाहिए उसके बाद ये आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिल जाएंगे। तो चलिए हम लोग पहला प्रश्न लेते हैं और पहला प्रश्न हमारे सामने यहाँ पर हमें आकृति दी गई है। इस आकृति में कोण x की माप हमें बताना है। मैं आपको एक बात बता दूं, चतुर्भुज पढ़ रहे हैं तो चतुर्भुज ये एक ऐसी चार भुजाओं की बंद आकृति क्या कहलाती है, चतुर्भुज कहलाती है। और चतुर्भुज के जो अंदर के चारों कोण हैं उनका योग हमेशा 360 अंश होता है। और ये बाहर के कोण जितने भी दिख रहे हैं, अगर ये इस प्रकार से आगे की तरफ यहाँ पर देखें, हम एक आकृति और लेते हैं, इस तरह से ये आगे और निकले हुए हों मान लो ये, और हमें ये कोण दिया रहे तो हमें ये बाकी का कोण बताना रहे, तो इस प्रकार से हम बोल सकते हैं कि चतुर्भुज के जो बाहर के कोण हैं और जो ये सीधी रेखा रहती है तो इस प्रकार का कोण 180 अंश और चतुर्भुज के पूरे बाहर कोणों का योग 360 अंश होता है। तो यहाँ पर देखिए हमें x का मान ज्ञात करना है तो हमें बाहर के जो बाहर कोण हैं इन सब का योग कर देते हैं। तो देखिए हमने क्या करा, x धन 90 धन 110 धन 50 बराबर कितना, 360। अब हमने इन पूरों को जोड़ा, x के साथ लिखा तो x धन 250 बराबर 360। अब ये 250 इधर है, इसका हम पक्षांतर कर देंगे तो हमने पक्षांतर किया तो ये क्या हो गया, 260 ऋण 250, सॉरी 360 ऋण 250, ठीक है। अब 360 में से 250 को हमने घटाया तो x बराबर हमें मिला 110 डिग्री। अब मैं आपको और एक बात यहाँ पर समझाता हूँ, देखिए गौर से, ये जो पूरी रेखा है ये पूरा बनाती है 180 का कोण। अब ये वाला 90 अंश है तो ये अंदर वाला कितना हो जाएगा, ये 90 हो जाएगा। उसी प्रकार ये रेखा भी बनाती है 180, तो यहाँ पर 50 है तो ये कितना हो जाएगा, 130 हो जाएगा। कितना हो जाएगा बच्चों, 130। ये द 110 है तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर 70 हो जाएगा। और यहाँ पर हमें 130 एक कोण मिला, फिर हमें क्या मिला अगला 90 मिला, फिर हमें अगला क्या मिला 70 मिला। अब हम इसको पूरे को जोड़ देते हैं, पूरे को जोड़ो तो 130 और 70 हो गया 200, और ये 90 को जोड़ो तो कितना हो गया 290। अब चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 290 है, ठीक है, याद रखिए तीन कोणों का योग कितना आ गया 290। अब ये चौथा कोण हमें निकालना है, ये वाला, ये वाला चौथा कोण निकालना है तो हम 360 में से 290 को घटा दें तो हमें ये वाला कोण मिल जाएगा। तो कितना आ रहा है 70, कितना आया बच्चों 70 आया। ये वाला कोण कितना हो गया, यहाँ से यहाँ तक ये हो गया 70। अब हमें ये वाला भी निकालना है तो ये पूरा हमने बोला 180 होता है, तो 180 में से अब आप 70 को घटा भी सकते हैं, फिर भी यहाँ पर कितना आएगा 110 आएगा। तो आप इस प्रकार से कीजिए, उस प्रकार से कीजिए, किसी भी प्रकार से कीजिए, आपका उत्तर कितना आएगा बच्चों एक सौ दस ही आएगा। अगला प्रश्न ले लेते हैं। अगला प्रश्न सेम है, सेम हम इन प्रश्नों को देखें, यहाँ पर तीन दिए गए हैं कोण, तीनों कोणों का योग को हम 360 के बराबर ले लेंगे। इस प्रकार से ले लिया हमने। यहाँ पर देखिए हमने पहला कोण x, दूसरा कोण 125 है, तीसरा कोण भी 125 है, तो पूरे बाहा कोणों का योग कितने अंश हो गया, 360 अंश हो गया। 125 और 125 को जोड़े तो 250 आ गया और ये क्या हो गया, x हो गया। अब 250 को हम इधर ले जाके घटा देते हैं तो 360 में से 250 गया तो कितना आ गया बच्चों, 110 डिग्री आ गया। मतलब x बराबर कितना आ जाएगा, 110 डिग्री। ठीक है बच्चों, फिर यहाँ पर और एक आकृति दी गई है, इस आकृति का भी देखिए, ये एक बाहा कोण, ये यहाँ पर इस प्रकार का कोण बना है, मतलब कि वो समकोण है और समकोण मतलब होता है 90 डिग्री का। यहाँ पर कितना है, 60 अंश है, ये भी 90 है, मतलब कि ये वाला भी कितने अंश हो जाएगा, ये भी 90 हो जाएगा, क्योंकि समकोण है। और पूरा ऐसा घुमा दें हम तो 180 का बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये कितने का हो गया, 90, ये 90, ये 60, ये 90 और ये 70, आपस में सबको जोड़ देते हैं। ठीक है, अब आपस में जोड़ें सबको, देखो x धन 70 धन 90 धन 60 धन 90 बराबर 360, पूरा इनको जोड़े तो ये कितना आता है, 310 आता है। तो x धन 310, अब 310 का इधर पक्षांतर कर देते हम लोग, तो ये धन में था, इधर आके ऋण में हो गया, तो 360 ऋण 310, तो कितना आ गया बच्चों यहाँ पर, ये आ गया हमारा x बराबर 50 आ गया। 360 में से 310 गया तो कितना आता है, 50। तो x की वैल्यू कितनी आई बच्चों यहाँ पर, यहाँ पर आ गई 50। ठीक है, इसी प्रकार अगले प्रश्नों को लेते हैं। अगले प्रश्नों में हमें दिख रहा है आकृति में कोण x का मान ज्ञात करना है। फिर से हमें क्या करना पड़ेगा, कोण x का मान ज्ञात करना है, तो 150 x और ये 120 इनको आपस में जोड़ देंगे और 360 में से घटा देंगे। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर क्या करा हमने, यहाँ पर कुछ नहीं बच्चों, सेम वैसा ही करना है आपको। X धन 150, x धन 150 धन 120 बराबर 360। 150 और 120 को जोड़े तो कितना आ गया, 270 आ गया। तो x धन 270 बराबर 360। अब 270 को 360 में से अब क्या करें हम, घटा देते हैं। तो देखिए 360 में से हमने 270 को घटा दिया तो कितना आ गया, 360 में से 270 गया तो यहाँ पर आ गया 90। तो x की वैल्यू कितनी आ गई इस प्रश्न में, 90 आ गई। इस प्रकार से आप इस प्रश्न का भी उत्तर कर सकते हैं। आगे देखेंगे अब आकृति में अब हमें कोण x की माप ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखिए 120 है, फिर 100 है, फिर 80 है और यहाँ पर कितना है, x है। अब इन चारों को हम लोग जोड़ दें तो फिर से हमें 360 में से घटाना पड़ेगा। तो चारों को जोड़ के जो भी आएगा हमें x की वैल्यू को अलग कर देना है और बाकी सबको एक साइड ले जाके घटा देना है। तो देखेंगे यहाँ पर x धन 80 धन 120 धन 100 बराबर 360। अब इधर हम पूरे इतने को जोड़ देते हैं तो इतने को जोड़े तो कितना आ गया, 300 आ गया। तो x धन 300 बराबर 360। अब 300 का पक्षांतर कर दीजिए इधर, तो x बराबर 360 ऋण 300, तो x बराबर कितना आ जाएगा, 360 में से तीस, 300 गया तो 60 आ गया। अर्थात इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, 60 हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखिए।
अगला प्रश्न यहाँ पर क्या कह रहा है, अगला प्रश्न आपसे कह रहा है अगला प्रश्न कि एक समबाहुभुज, एक समबाहुभुज की भुजाओं की संख्या ज्ञात कीजिए जिसके प्रत्येक बाह्य कोण की माप 60 अंश है। प्रत्येक बाह्य कोण की माप 60 अंश है, तो प्रत्येक बाह्य कोणों का योग मैंने अभी बताया आपको कितना होता है, 360। तो यहाँ पर देखिए सभी बाह्य कोणों की माप 360, तो प्रत्येक बाह्य कोण की माप 60 दी गई है, तो बाह्य कोणों की संख्या क्या हो जाएगी, अब बाह्य कोणों की जो भुजाएं उनकी संख्या 360 में से 6 को हम सॉरी 360 भागित 60 करेंगे, ये एक शून्य से ये एक शून्य कट गया। अब 6 को 36 काटे तो 6 कम 6 और 6 छिंग 36, अर्थात भुजाओं की संख्या कितनी आ गई, 6 आ गई। अतः बहुभुज की 6 भुजाएँ हैं। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर कर लीजिएगा। आगे देखिए, आगे अगला प्रश्न क्या है, एक समबाहुभुज की कितनी भुजाएँ होंगी यदि उसका एक बाह्य कोण 40 अंश हो। तो सेम प्रश्न है, सेम हल करेंगे जैसे का वैसा। सभी बाह्य कोणों की माप 360 अंश, एक बाह्य कोण की माप 40, तो बाह्य कोणों की संख्या या बहुभुज की भुजाएँ सेम बात है, क्योंकि जितने कोण उतने भुजाएँ। तो यहाँ पर देखेंगे 360 को 40 से भाग देना है हमें, तो एक शून्य से एक शून्य गया, 4 को 36 से भाग दिए तो चार एकम चार, चार नाम छत्तीस, तो ये 9 भुजाएँ आ गई, अतः बहुभुज की 9 भुजाएँ हैं। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से इस प्रश्न का उत्तर कर लेंगे आप लोग। अगला प्रश्न देखें, और बहुत अच्छा प्रश्न है अगला प्रश्न, पांचवा प्रश्न है, क्या कह रहा है, समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी, दिख रहा है आपको ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है बच्चों, ए बी सी डी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है जिसमें एक कोण 50 अंश है और शेष तीनों कोणों को हमें ज्ञात करना है। ध्यान से समझिए, सबसे पहले यहाँ पर याद रखिए समांतर चतुर्भुज में सम्मुख कोणों का योग हमेशा 180 अंश होता है और ये जो संगत कोण है ए और बी, इनका भी मान हमेशा 180 अंश होता है। क्या कहना चाह रहे हैं हम लोग, क्या कहना चाह रहे हैं, देखिए कि ये जो कोण ए है वो कोण सी दोनों का योग करें तो 180 के बराबर होगा। कौन कौन, कोण ए धन कोण सी करें तो कितना, 180 के बराबर। उसी प्रकार कोण ए धन कोण बी करोगे तो वो भी किसके बराबर होगा, वो भी 180 के बराबर होगा। बात समझ में आई हम लोग क्या कहना चाह रहे हैं? तो हाँ, अगर जब सब 180 के बराबर हैं तो अब क्या होगा, देखो यहाँ पर होगा कि समांतर चतुर्भुज में सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है, मतलब कि सम्मुख कोण ये है तो 180 अंश होगा, तथा संगत कोण भी बराबर होते हैं, मतलब कि संगत कोण भी बराबर होते हैं, मतलब कि 180 के बराबर होते हैं, ऐसा 180 के बराबर होते हैं। तो ध्यान से देखिए 180 के बराबर होते हैं तो क्या हो जाएगा अब यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा कि कोण ए बराबर 50 अंश तो कोण सी बराबर क्या हो जाएगा, 180 में से 50 को घटाए तो 130 अंश कोण सी हो गया।
तथा कोण बी बराबर 130 अंश, तो कोण डी बराबर क्या कर लेंगे, 180 में से 130 को घटा दीजिए तो कितना आ जाएगा। यहाँ पर कोण डी बराबर आपको नहीं दिख रहा है तो लिख लीजिएगा, कोण डी बराबर 180 में से 130 को घटाए तो कोण डी बराबर कितना आ जाएगा, 50 अंश। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से आप इस प्रश्न को कर लीजिएगा। कोई भी डाउट लगता है तो पूछ लीजिएगा कमेंट करके, हम बता देंगे आपको। ठीक है, और चैनल में नए हो तो पहले सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, क्योंकि आगामी वीडियो आप तक आसानी तक पहुंच जाएंगे। और जो भी पेपर से संबंधित जानकारी हो, जो भी छात्रवृत्ति से हो, चाहे आपके मीन्स का मेरिट, कोई भी पेपर से हो, आपको सब प्रकार की जानकारी दी जाती है इसी चैनल में। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। अगला प्रश्न है छठवां, दी गई आकृति पी क्यू आर एस एक आयत है जिसमें ओ पी बराबर टू एक्स धन फोर और ओ एस बराबर थ्री एक्स प्लस वन है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखिए, ये जो विकर्ण दिख रहे हैं ना बच्चे आपको, ये एक विकर्ण और ये दूसरा विकर्ण, आयत में विकर्ण हमेशा बराबर होते हैं। जब बराबर होते हैं और इस समकोण पर प्रतिच्छेद करते हैं तो ये वाला इसके बराबर होगा और ये वाला इसके बराबर होगा। अर्थात हम कह सकते हैं कि ये वाला जो है वो इसके बराबर भी और ये वाला जो है वो इसके बराबर, मतलब कि सब एक दूसरे के बराबर है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो हम क्या करेंगे, ये वाली भुजा इस भुजा के बराबर होती है और ये वाली भुजा इस भुजा के बराबर होती है। तो यहाँ पर हमें वैसा ही तो हल करना है। देखो हमने यहाँ पर हल किया है और लिख भी दिया है कि ओ एस विकर्ण एस क्यू का आधा है। देख लेते हैं, ओ एस विकर्ण, ये जो ओ एस विकर्ण है वो ये पूरे एस क्यू का आधा है क्या नहीं, ये आधा है। हाँ, उसी प्रकार पी क्यू विकर्ण जो रहा है, मतलब कि ओ आर विकर्ण जो है वह पी आर का आधा है, या ओ पी विकर्ण जो है वह, देखो ये ओ पी विकर्ण जो है वह ये पी आर का आधा है ना। तो यही हमने लाइन यहाँ पर लिखा है। देखो क्या लिखा है हमने कि ओ एस विकर्ण एस क्यू का आधा है तथा ओ पी विकर्ण पी आर का आधा है। तो विकर्ण बराबर लंबाई के होते हैं अतः उनके आधे भी आपस में बराबर होंगे। तो अब जब आधे आपस में बराबर होंगे तो हम ये वाले को इसके बराबर रख सकते हैं, मतलब कि हम ओ एस बराबर क्या रख सकते हैं, ओ एस बराबर हम लोग ओ पी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने वही करा, ओ एस बराबर ओ पी को रख दिया। यहाँ पर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो ओ एस बराबर ओ पी। फिर ये वाली लाइन लिखेंगे तीन एक्स धन एक बराबर दो एक्स धन चार। अब एक्स वाले को एक तरफ करें तो तीन एक्स ऋण दो एक्स बराबर चार ऋण एक, तो तीन एक्स में से दो एक्स गया तो यहाँ पर आ गया एक्स, और चार में से एक गया तो यहाँ पर आ गया तीन, तो एक्स बराबर कितना आ गया बच्चों, यहाँ पर तीन आ गया। ठीक है, इस प्रकार से कर लीजिएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है सातवां है, ए बी सी डी एक आयत है, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ पर देखो चतुर्भुज के चारों कोणों का योग हमने बताया आपको कि 360 अंश होता है। तो चारों कोणों का मान क्या है, एक्स एक्स है। तो हम क्या बोल सकते हैं, प्रत्येक कोण की माप एक्स है, अतः x धन x धन x धन x बराबर 360। तो चार एक्स बराबर 360, तो x बराबर क्या आ जाएगा, चार इधर गुणे में तो इधर आके भाग में आ गया, तो x बराबर 360 के बटे चार, चार को का, चार से काट देते हैं, चार एकम चार, चार नाम छत्तीस, चार शून्य शून्य, मतलब x बराबर कितना है नब्बे। अर्थात प्रत्येक कोणों की माप कितनी हो जाएगी, ये वाला भी नब्बे, ये भी नब्बे, ये भी नब्बे और ये भी नब्बे, मतलब कि सब कैसे हैं, नब्बे नब्बे डिग्री के बने हुए हैं। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न है, आठवां प्रश्न है। आठवां प्रश्न क्या कह रहा है, किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन कोण, आसन कोण मतलब कि ये इस प्रकार से एक समांतर चतुर्भुज है तो ये वाले आसन कोण की बात कर रहे हैं बैठे हुए, उनका अनुपात तीन अनुपात दो है, मतलब कि तीन एक्स है तो ये दो एक्स है। समांतर चतुर्भुज के सभी कोण ज्ञात कीजिए। देखो चतुर्भुज के आसन कोणों का योग का मान मान लेते हैं हम लोग तीन एक्स दो एक्स है, अतः संगत कोण बराबर होते हैं, बराबर होते हैं मतलब कि यहाँ पर 180 अंश होते हैं, लिखना था हमें 180 अंश होता है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा तीन एक्स धन दो एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो तीन और दो को जोड़े तो कितना हो गया पाँच एक्स बराबर एक सौ अस्सी, पाँच का इधर पक्षांतर कीजिए तो भाग में आ जाएगा, तो यहाँ पर देखिए एक्स बराबर एक सौ अस्सी के बटे कितना आ गया यहाँ पर पाँच, अब ये पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तीन बचा अठारह में से पंद्रह गया तीन तो तीस हो गया, तो पाँच छक्का तीस, अर्थात एक कोण की माप कितनी आ गई छत्तीस। तो हमें पहला आसन कोण निकालना है तो तीन गुणा छत्तीस करें, क्योंकि तीन एक्स था तो एक्स का मान रखें हमने छत्तीस, तो तीन गुणा छत्तीस बराबर एक सौ आठ डिग्री आ गया। और उसी प्रकार दो एक्स था दूसरा आसन कोण, तो दो गुणा छत्तीस, तो ये कितना आ गया बहत्तर, तो ये कितना हो जाएगा बहत्तर हो जाएगा, अर्थात कितना आ गया मतलब कि दूसरा कोण बहत्तर आ गया। तो अब हम बोल सकते हैं अगर हम इस प्रकार से चतुर्भुज बनाएं, अगर ये बहत्तर है तो ये कितना होगा 108 होगा, और ये अगर 108 है तो ये वाला कितना होगा बहत्तर होगा, क्योंकि चतुर्भुज के सम्मुख कोण कितना मतलब कोणों का योग 180 अंश होता है, चतुर्भुज के सम्मुख कोणों का योग 180 अंश होता है, इसके लिए यहाँ पर ये हो जाएगा, मतलब कि सभी कोण दो कोण बहत्तर बहत्तर के और दो कोण 108 108 डिग्री के होंगे। ठीक है बच्चों, इस प्रकार से आप लिख लीजिएगा। अगला प्रश्न ले लें। अगला प्रश्न भी बहुत अच्छा है कि किसी समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस की आसन भुजाएँ, आसन भुजाएँ ये हैं आसन भुजाएँ, इसमें एक चार सेंटीमीटर एक सात सेंटीमीटर, परिमाप ज्ञात करना है तो परिमाप क्या करते हैं, चारों भुजाओं का योग कर दीजिए, चारों भुजाओं का क्या कर दीजिए, योग कर दीजिए, हमें परिमाप मिल जाएगा। तो देखिए परिमाप निकालने के लिए हम क्या कर रहे हैं, क्यों चूंकि चार मतलब दो भुजाएँ सम्मुख भुजाएं, ये पी इस प्रकार का मान लीजिए डायग्राम आपको नहीं दिख रहा है, तो ये पी क्यू जो है वह यहाँ के एस आर के बराबर ये वाले के, तथा एस पी ये वाला ये पी आर क्यू के बराबर है। तो हमने यहाँ पर देखो ये सब आपस में बराबर हैं, तो सम्मुख भुजाएं, तो यहाँ पर देखो हमने वैसे लिखा। अब यहाँ पर चारों भुजाओं का योग कर देंगे तो समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस का परिमाप बराबर एस आर धन आर क्यू धन पी क्यू धन एस पी, तो सात धन चार धन सात धन चार पूरे को जोड़े तो कितना आ गया यहाँ पर बाईस आ गया। तो बाईस सेंटीमीटर हमारा समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस का परिमाप हो जाएगा। तो बच्चों ये हमारा अंतिम प्रश्न है। प्लीज़ आपको वीडियो कैसा लग रहा है यह भी बताएं और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको और क्या चाहिए। हम आपके कमेंट जैसे ही आएगा उसका तुरंत आपको सॉल्यूशन देंगे, या जो भी अगर आपको लिंक चाहिए वीडियो की जो आप हल करना चाहते हैं उसका भी हम आपको पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन देंगे। तो दसवां प्रश्न क्या कह रहा है? दसवां प्रश्न कह रहा है आकृति ए बी सी डी एक समांतर चतुर्भुज है, एक्स तथा वाई ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर ये देखिए ये समांतर चतुर्भुज है, तो ये सब आपस में चारों भुजाएं दिख रही हैं आप लोगों को, चारों भुजाएं आपस में दिख रही हैं। तो यहाँ पर याद रखिए कि ये वाली भुजा इस भुजा के बराबर होती है और ये भुजा इस बराबर भुजा के बराबर होती है। तो देखो ए बी बराबर सी डी, मतलब कि ये ए बी बराबर ये सी डी के, और ए डी बराबर बी सी, ये ए डी ये बी सी के बराबर कर दिया हमने यहाँ पर। उसी प्रकार से सेम किया। अब पाँच वाई धन एक बराबर छब्बीस, एक का इधर पक्षांतर कर दीजिए। ये कहाँ से आया पाँच वाई धन छब्बीस, ये देखिए यहाँ पर ये पाँच वाई धन एक और ये ऊपर की साइड आपको दिख रहा होगा ये छब्बीस। उसी प्रकार यहाँ पर पाँच एक्स, ये वाला पाँच एक्स धन पंद्रह। ठीक है बच्चों, यहाँ से लिए हमने भुजाएं बराबर हैं तो उनके मान भी बराबर होते हैं। तो पाँच वाई धन एक बराबर छब्बीस, तो पाँच वाई बराबर छब्बीस ऋण एक। अब यहाँ पर एक कहाँ से आया, इसका हमने इधर पक्षांतर किया है, तो छब्बीस में से एक गया तो पच्चीस। अब ये पाँच इधर गुणा में था तो इधर आके भाग में, तो पच्चीस के बटे पाँच, तो पाँच एकम पाँच, पाँचम पच्चीस, तो वाई की वैल्यू कितनी आ गई, पाँच आ गई। उसी प्रकार अब आगे देखिए, यहाँ पर देखो ए डी बराबर बी सी, तो ए डी का मान पाँच एक्स था, बी सी का मान पंद्रह था। एक्स की वैल्यू चाहिए तो पाँच का इधर पक्षांतर कर दीजिए, तो पंद्रह के बटे पाँच, तो पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, एक्स का मान कितना आ गया तीन, अर्थात एक्स का मान तीन और वाई का मान पाँच। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अगर अब आपको कुछ भी डाउट है तो कमेंट करके अवश्य पूछिए, और वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए बच्चों, जिससे कि हम और आगामी वीडियो में कुछ सुधार कर सकें अगर आप बोलोगे तो। और ऐसे ही वीडियो अगर आपको चाहिए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशन के द्वारा आपको आसानी से हल मिल जाए। तो ठीक है बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में। और सभी के कंप्लीट सॉल्यूशन कर दिया हमने, सभी सब्जेक्ट के aitgrade के सभी कक्षाओं के पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन इसी चैनल में हमने डाल दिया, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। ठीक है, मिलते हैं हम अगले वीडियो में।